बोकारो के सेक्टर 12 ए के आवास 2235 से 2240 तक का ब्लॉक पूरी तरह से जर्जर हो गया है। कभी भी ब्लॉक धंस सकता है। इस ब्लॉक के लोगों ने बताया कि हम लोग हर समय दहशत में रहते हैं। अभी कुछ ही दिनों पहले सेक्टर 12 में ही पानी टंकी के साथ पूरी सीढ़ी धंस गया था। अब लगता है यह ब्लॉक का नंबर आ गया है। यहाँ के लोगों ने बताया कि कुछ ही दिनों पहले छज्जा गिर गया था। इस संबंध में टीए ऑफिस में लिखित भी दिए थे, लेकिन अब तक कोई सुनवाई नहीं हुई। सिर्फ बीएसएल के लोग आते हैं और देखकर चले जाते हैं। कब तक ब्लॉक को बनाया जाएगा इसकी जानकारी कोई नहीं देता। इस ब्लॉक के लोगों ने कहा कि लगता है कि कोई बड़ी घटना का इंतजार बीएसएल प्रबंधन कर रहा है, तभी जर्जर ब्लॉक को बनाया जाएगा।
बाहर नहीं खुलता है। अच्छा वो वाला।
क्या समस्या है?
सर, ये हमारे ब्लॉक का छज्जा गिर गया है, टंकी के नीचे का पूरा दीवार वगैरह गिर गया है, जिसके कारण हमारा ब्लॉक बहुत बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है और इसके लिए कोई सर सुनवाई नहीं की जा रही है। लोग आ रहे हैं, देख रहे हैं सारे अधिकारी, पर इस पर कोई काम भी स्टार्ट नहीं किया गया है और इस ब्लॉक में सारे छोटे बच्चे, बड़े लोग रह रहे हैं, हम लोग बहुत दहशत में रह रहे हैं सर। अभी हमारी स्थिति बहुत ख़राब है, ऊपर नीचे चढ़ना हम लोगों के लिए बहुत मुश्किल हो गया है। तो इसके लिए हम कहना चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी इस पर काम लगाया जाए।
मैंने बी एस एल के अधिकारी सिर्फ आते हैं और देख के चले जाते हैं।
जी सर, चार पाँच दिनों से कंटिन्यू वो लोग आ रहे हैं, देख रहे हैं, पर चले जा रहे हैं, लेकिन किसी तरह कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है।
ये कौन सेक्टर हुआ और कितना कितना क्वार्टर नंबर है इसमें?
ये सर सेक्टर बारह ए है और इसमें पैंतीस से फोर्टी तक है।
क्या लगता है कि अगर बी ए में यहाँ कोई क्वार्टर का कुछ घटना घट जाता तो इसका जिम्मेवार के लेगा?
सर हम मुझे तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे लोग कोई दुर्घटना का ही इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि जिस तरह का हमारा ब्लॉक का कंडीशन है वैसे में तो तुरंत काम लगना चाहिए, पर अभी तक ऐसा कुछ भी कार्रवाई नहीं किया जा रहा है।
क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम रूबी केसरी है।
क्या समस्या है?
समस्या ये है कि ये सेक्टर बारह ए में क्वार्टर ये पड़ता है ब्लॉक ब्लॉक छः को का ये क्वार्टर है। इसको पहले भी आवेदन एप्लीकेशन हम लोग इसको दिए हैं लिखित में टीए डिपार्टमेंट और बारह मेंटेनेंस को, लेकिन अभी तक रिपेयरिंग नहीं हुई। अभी हाल में की घटना हो गई कि 18 तारीख को 18 सितंबर को ये सीढ़ी का छज्जा गिर चुका है, ठीक है ना। तो इसके लिए भी हम लोग कंप्लेन किए, वो लोग सर्वे करके गए, वेरिफिकेशन कर रहे हैं। इसमें आपका सिविल में जो है वो आपका रोशन कुमार सिंह वो भी आए, उसके ऊपर भी पदाधिकारी लोग गण आए हैं और सब लोग देख उख के गए हैं, लेकिन अभी तक हमें साफ आश्वासन नहीं दिए हैं, ना कोई नोटिस दिए हैं खाली उली करने का या कहीं जाने का, और ना इसको मरम्मत कर रहे हैं और ना इसको बना रहे हैं। आज भी मैं टीए डिपार्टमेंट में गया था, मेंटेनेंस में गया था, तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं किया गया। वहाँ भी मैं सर से मिलने गया तो वहाँ मुलाकात उनसे हमारी नहीं हो पाई। तो हम तो यही डिमांड कर रहे हैं प्रबंधन से, बीएसएल से, मैनेजमेंट से कि इसको जल्द से जल्द इसको बनाने का ब्लॉक का कृपया करें, कष्ट करें। बाकी सब तो ब्लॉक भी बन रहा है, जो भी गिरा है कोई ऐसा खास नहीं है कि ये पूरे सीढ़ी या पूरा टंकी गिर गया है, छज्जा गिरा है, तो मामूली सा नॉर्मल तो इसका मेंटेनेंस है। इसको मेंटेनेंस अगर कर दे, पोचारा कर दे, तो ये ब्लॉक तो सुरक्षित हो ही जाएगी। यही हमें प्रबंधन से डिमांड है, मांग है, अनुरोध है।
क्या नाम है आपका?
दिलीप कुमार, बारह ए, क्वार्टर नंबर।
क्या समस्या है?
समस्या यही है कि जो सीढ़ी के छज्जा है वो गिर गई है और इसे सूचना दी गई तो वहाँ से उन्होंने आया, वेरिफिकेशन भी किया, मगर इसके बारे में कोई ये बनाने का ले ही नहीं रहे हैं ये लोग। और इसमें जो रह रहे हैं उन लोग के लिए ज़्यादा दिक्कत है और रहते हुए भी लोग दहशत में रह रहे हैं। तो हमें यही इजाज़त है कि जितना जल्दी से जल्दी इसको रिपेयरिंग किया जाए।
मैंने अभी तो हाल फ़िलहाल ही इधर ही बारहवीं में इस सीढ़ी के साथ पानी टंकी भी पूरा नीचे ढह गया था।
जी।
क्या उसी का इंतज़ार फिर इस क्वार्टर का किया जा रहा है?
जी। हाँ ये ये बी एस एल यही कर रही है कि जो सीढ़ी गिर जाए तो इसको क्वार्टर घोषित करके हम लोग को खाली कराने के लिए इंतज़ार में हैं ये लोग।
तो क्या आप लोग क्या मांग करते हैं कि
हम लोग यही मांग करते हैं सर, जो अब बी एस एल को तो हम लोग पैसा दे के लिए हुए हैं ना तैंतीस महीना, वो भी तो हमको लीज पे ही दिए हुए हैं कि तैंतीस महीना के। तो हमें जब पैसा दिए हुए हैं तो हमको क्वार्टर बना के दिया जाए, हम बाहर दूसरी जगह क्यों जाए सर?
हमेशा रेनुअल में तो पैसा लिया जाता है,
एकदम कंटिन्यू बिजली बिल रेनुअल के दिए हुए हैं, कहीं बकाया भी नहीं है।
तभी भी क्वार्टर बनता नहीं।
नहीं नहीं।
क्वार्टर का सर्विस
मेंटेनेंस चार्ज भी देते हैं, फिर भी मेरा क्वार्टर का रिपेयरिंग नहीं हो रहा है।
क्या नाम है आपका?
संगीता प्रसाद।
कि इस ब्लॉक का सीढ़ी का छत गिर गया और जान माल की क्षति हो सकती है। सेल जो है आया, देखभाल करके गया और जल्दी इसका निर्णय ले रहे हैं। लेकिन विगत पाँच छः दिन हो गया, अब तक कोई वरीय पदाधिकारी यहाँ नहीं आए हैं और न इस पर कोई पहल की जा रही है। जान माल की कभी भी क्षति हो सकती है और क्या हमको लग रहा है कि प्रबंधन इससे बड़ी घटना का इंतज़ार कर रही है। मैं प्रबंधन से ही डिमांड करता हूँ कि जल्द से जल्द इसे मरम्मत कराया जाए।
ये कब से माने टूटा हुआ है इस
करीब पाँच छः दिन हो गया।
ये पूरा जो ब्लॉक जो जल जर्जर है
हाँ ये ब्लॉक करीब आठ दिन पहले गिरा है। वो तारीख संभवतः अठारह थी, अठारह नौ को।
तो इसमें लिख के बी एस एल को सूचना दिए थे।
हाँ बीएसएल को सूचना दी गई है, लिखित दी गई है। उसमें कुछ पदाधिकारी लोग आए हैं। पदाधिकारी के तो हम नहीं जानते हैं कौन सा पदाधिकारी थे, लेकिन आए दो दिन तीन दिन लगातार देखभाल करके गए और बोले कि जल्दी इस पर देखते हैं, लेकिन अब तक कोई अथी नहीं हुआ है।
मैंने क्या लग रहा है कि बी एस एल भी चाह रहा है कि कुछ अनहोनी हो या कोई बुरी घटना हो।
हमको तो यही लग रहा है कि और बड़ी घटना का इंतज़ार कर रही है सेल।
आप लोग तो जब रात में सोते होंगे तो आप लोग को बहुत डर लगता
बहुत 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 घबराहट होती है, बाल बच्चा है, छोटा छोटा है, किसी समय कोई बड़ी दुर्घटना हो सकती है।
क्या नाम हुआ?
मेरा नाम हुआ दिनेश प्रसाद।